Dear students, welcome to Gate Smashers. आज की इस वीडियो में एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ hierarchical clustering और इसको मैं विद example एक्सप्लेन करूंगा। बेसिकली hierarchical clustering का फंडा क्या है? क्लस्टरिंग हमें समझ में आ गई कि जो डेटा पॉइंट सिमिलर है, आपस में क्लोज है, हमने उनको एक क्लस्टर में रख दिया, और जो आपस में क्लोज नहीं है तो हमने उनको अलग-अलग क्लस्टर के अंदर क्रिएट कर दिया। मतलब ये एक सिंपल सा फंडा तो समझ में आ गया। अब हायरार्की का मतलब क्या होता है? हायरार्की का मतलब एक सीक्वेंस, एक श्रृंखला से हमने उसको अटैच करना आपस में। जैसे इनहेरिटेंस में करते हैं कि ग्रैंड पेरेंट्स हैं, उनको आगे पेरेंट्स से कनेक्ट किया, फिर पेरेंट्स को आगे चाइल्ड से कनेक्ट किया, तो एक तरह से हम लोग यहाँ पे हायरार्की क्रिएट करते हैं। और ये चीज यहाँ पे करनी क्यों जरूरी है? बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से आप समझो कि let's suppose आप एक ई कॉमर्स वेबसाइट को चला रहे हो, अब वहां पे बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे कंज्यूमर्स हैं, बहुत सारे कस्टमर्स हैं जो अलग-अलग चीजें परचेज करते हैं। जैसे कुछ क्लोथ्स ज्यादा परचेज करते हैं, कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम ज्यादा परचेज, कुछ ग्रोसरी ज्यादा परचेज करते हैं। अब मैं अगर let's suppose एक ऑफर क्रिएट कर रहा हूं कि सबको 50% ऑफ, तो ये कहीं ना कहीं ना मतलब ठीक है थोड़ा बहुत कामयाब हो सकता है, लेकिन एक टारगेट हमने उसमें नहीं दिया, एक टारगेट ऑडियंस के हिसाब से हमने उसके ऊपर वर्क नहीं किया। बेटर हम क्या कर सकते थे, एक हायरार्की क्रिएट कर सकते हैं कि पहले हम वो उठाएं कि जिनका क्लोथ्स के ऊपर, वो सारे बंदे जो क्लोथ्स के ऊपर ज्यादा खर्च करते हैं, फिर इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर ज्यादा खर्च करते हैं, ग्रोसरी के ऊपर ज्यादा, और बेस्ड ऑन that जब हमने क्लस्टर क्रिएट कर दिया, फिर एक हायरार्की क्रिएट की जाए कि यार अगर मैं क्लोथिंग वाले को इतना परसेंट ऑफ दूं, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले को अलग से कुछ ऑफ दूं, मतलब जो क्लॉथ्स के ऊपर ज्यादा फोकस है तो हमने सिर्फ उसको क्लोथिंग में ही ज्यादा ऑफ देना है, क्योंकि उनका पैटर्न जो है वो उस तरफ ज्यादा, उनका रुझान उस तरफ ज्यादा है। तो ये आपकी जो hierarchical clustering है, एक आपस में जो आप कह सकते हो कि एक, अ, मतलब एक आपस में एक रिलेशन बनाने में बहुत ज्यादा हेल्प करती है क्लस्टर्स के बीच में। तो यहां पे दो तरीके से आप लोग क्रिएट कर सकते हो, एक Agglomerative और एक Divisive. Agglomerative का मतलब एग्रीगेशन, मतलब सारे डेटा पॉइंट्स अलग-अलग पड़े हैं, आपने बेस्ड ऑन their closeness उनको एक एक क्लस्टर में कंबाइन करते जा रहे हो, that is a aggregation. और एग्रीगेशन में मतलब आप एक तरह से कहते हो Agglomerative, और ये बॉटम से अप की तरफ जाएगी क्योंकि सारे बॉटम में क्या है, अलग-अलग पॉइंट्स है, उनको एक एक करके based on their closeness combine कर रहे हो। और Divisive का मतलब डिवीजन बेस्ड, कि सारे पहले एक ही में है फिर आप उनको फर्दर डिवाइड कर रहे हो, तो ये टॉप डाउन अप्रोच होगी। एक सिंपल से Example से समझाता हूं तब आपको क्लियर होगा। Let's suppose एक डेटा ले लेते हैं यहाँ पे 1 5 8, कुछ एक स्मॉल डेटा से आपको इजीली समझ आ जाएगी, 10 19 20, ठीक है। अब यहां पे मेरे पास सारे जो हैं वो क्या है, अलग-अलग डेटा पॉइंट्स हैं। अब इन डेटा पॉइंट्स को मैं देख के क्या करूंगा, सबसे पहले प्रॉक्सिमिटी मैट्रिक्स क्रिएट करते हैं। प्रॉक्सिमिटी मैट्रिक्स क्या होती है, उस मैट्रिक्स के थ्रू आपस में डिफरेंस का पता लगता है। जैसे एक तरफ मैंने लिख दिया 1 5 8, इस तरीके से 1 5 8। अब मैं डिस्टेंस कह सकता हूं 1 और 1 के बीच में 0, 1 और 5 के बीच में 4, 1 और 8 के बीच में 7, 5 और 1 के बीच में 4, 0, थ्री। इस तरीके से आप डिस्टेंस जो है वो पहले लिख सकते हो प्रॉक्सिमिटी मैट्रिक्स में। ल्यूसीडियन डिस्टेंस फार्मूला भी यूज कर सकते हो, there are various method. तो सबसे पहले हमने क्या करना है, इस तरीके से इनके बीच में जो डिस्टेंस है वो पता लगाना है। अब मैंने देखा कि यार ये तो सिंपल पता लग रहा है, फोर का डिस्टेंस है, थ्री का है, टू का है, यहाँ पे नाइन का है, यहाँ पे वन का है। तो जहां पे सबसे कम डिस्टेंस है उनको एक क्लस्टर में डाल दिया। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले नाइनटीन और ट्वेंटी को एक क्लस्टर में डाल दिया, सिंपल। ये दोनों क्या हो गए, एक क्लस्टर में हो गए। आप इसको कह सकते हो कि नाइनटीन ट्वेंटी का एक क्लस्टर बन गया। अब फिर मैंने देखा कि यार इसके बाद क्या किया जा सकता है, यहाँ पे फोर का है, थ्री का है, ये टू का है, तो टू वाले डिस्टेंस को हमने क्या किया, एक जगह पे डाल दिया, मतलब एट और टेन का मैंने एक और क्लस्टर क्रिएट कर दिया। तो दो क्लस्टर हो गए, एक क्लस्टर ये हो गया उन्नीस बीस वाला, एक क्लस्टर हो गया एट टेन वाला। फिर मैंने देखा कि अब क्या किया जा सकता है, वन फाइव एट टेन और ये इस तरीके, मतलब पहले टोटल छह आइटम्स थी, अब आपके पास चार बची। कैसे, वन फाइव एट और टेन तो अब कंबाइन हो गए ना, और ऐसे ही नाइनटीन और ट्वेंटी अब कंबाइन हो गए। अब आपने देखना है कि यार इनके बीच में थ्री का डिस्टेंस है, बाकियों के बीच में तो ज्यादा है, तो आपने क्या किया, फाइव और एट को इस तरीके से कंबाइन कर दिया। अब एक तरह से आप कह सकते हो कि फाइव, एक तरह से आपके पास फाइव एट टेन, ये आपके पास एक बड़ा क्लस्टर बन गया, जिसमें एट और टेन तो ऑलरेडी था ही पहले, उसके साथ फाइव भी आ गया। तो इस तरीके से आप क्लस्टर क्रिएट कर सकते हो। फिर आपने देखा कि अब क्या किया जाए, अब आप कह सकते हो कि यार फोर का डिस्टेंस है, यहाँ पे डिस्टेंस ज्यादा है, तो आपने क्या किया, वन और इनका एक क्लस्टर क्रिएट कर दिया, वन और इन सब का, तो वन एक तरह से आप कह सकते हो five comma eight comma ten, मतलब इस तरीके से आपने एक न्यू क्लस्टर जो है वो क्रिएट कर दिया। और फाइनली फिर आप क्या कर सकते हो, भैया अब तो मेरे पास दो ही आइटम बची है, एक ये क्लस्टर और एक, तो इन दोनों को आपने क्या कर दिया, कंबाइन करके एक सिंगल जो है वो आइटम क्रिएट कर दी, जिसके अंदर आप कह सकते हो कि one comma five comma eight comma ten इस तरीके से आ गया। और उसके साथ साथ आपके पास यहाँ पे दूसरा क्लस्टर क्या आ गया, नाइनटीन एंड ट्वेंटी वाला। तो इस तरीके से आप एक क्लस्टरिंग जो है वो hierarchy ऑफ क्लस्टरिंग क्रिएट कर सकते हो, जैसे Agglomerative में मैंने किया, क्योंकि बॉटम से मैं अप की तरफ गया। और अगर आप Divisive करते हो तो Divisive में एक तरह से आप कह सकते हो कि वन फाइव एट टेन नाइनटीन ट्वेंटी ये सारे के सारे हैं। तो सबसे पहले आपने let's suppose nineteen twenty का एक अलग है और वन फाइव एट टेन का एक अलग है, ठीक है। फिर उसके बाद आपने फिर इसमें वन अलग कर दिया, फाइव एट टेन का एक अलग कर दिया, फिर आपने फाइव अलग कर दिया, एट और टेन का अलग कर दिया, फिर एट और टेन आपने अलग कर दिया और नाइनटीन ट्वेंटी यहाँ पे अलग कर दिया। मतलब एक तरह से टॉप टू डाउन जाते हो, यहाँ पे बॉटम टू अप जाते हो। ये बेसिक सा अप्रोच हम लोग यहाँ पे यूज करते हैं, इसको बोलते हैं डेंड्रोग्राम, डेंड्रोग्राम, ठीक है। मतलब एक तरह से जैसे होता है ना हमारा लाइन चार्ट, ग्राफ चार्ट, तो ऐसे ही हमारे पास ये एक तरह से जैसे हिस्टोग्राम, ऐसे ही आपके पास डेंड्रोग्राम इसको बोलते हैं। स्काई पाई लाइब्रेरी होती है पाइथन के अंदर, जिसके अंदर आप इसको जो है वो क्रिएट कर सकते हो। तो ये सिंपल से पॉइंट आप नोट कर लेना, इंटरव्यूज में कहीं पे भी आपसे पूछते हैं आप इजीली आंसर दे सकते हो। Thank you.